मूवी की स्टार्टिंग में हम एक डेंटिस्ट डॉक्टर Freddy जिनवाला को देखते हैं। डॉक्टर Freddy एक इंट्रोवर्ट पर्सन होता है, उसके कोई फ्रेंड्स नहीं थे। फ्रेंड्स के नाम पर उसके पास एक टॉर्टाइज होता है जिसका नाम होता है हार्डी। Freddy के पेरेंट्स नहीं थे, सिर्फ एक पर्सिस नाम की आंटी थी जिसे Freddy की शादी की बहुत फिक्र थी और इसलिए Freddy पिछले पाँच साल से लड़कियों से मिलता रहता था जो उसे मेरी शादी डॉट कॉम से मिलती थी। लेकिन हर लड़की उसके बिहेवियर की वजह से उसे पसंद नहीं करती थी। हालांकि वो बहुत इनोसेंट और शाय नेचर का था, लेकिन लड़कियों को वो क्रीप लगता था। उसकी बिल्डिंग के लड़के लड़कियां भी उसका मजाक बनाते रहते थे। Freddy को बहुत बुरा लगता था, लेकिन वो किसी को कुछ नहीं कहता था। एक दिन एक शादी में उसकी एक आंटी उसे कहती है कि उसके सब छोटे कज़न्स की शादी हो गई है, लेकिन Freddy अब तक कुंवारा है। वो Freddy से कहती है उसे लड़कियों से बात करनी पड़ेगी, लेकिन Freddy की हिम्मत ही नहीं होती कि तभी एक ब्लू साड़ी में एक लड़की दिखती है जो बहुत सुंदर लग रही थी। Freddy की आंटी उसे कहती है कि वो लड़की भी उसे देख रही है, Freddy को उससे बात करने जाना चाहिए, शायद वो लड़की भी उसमें इंटरेस्टेड हो। उस लड़की का नाम कायनाज था। Freddy हिम्मत करके उसके पास जाता है। वो उससे बात कर ही रहा होता है कि तभी कायनाज का हस्बैंड रुस्तम आ जाता है। कायनाज को Freddy से बात करता देख वो कायनाज को उल्टा सीधा बोलने लगता है। वो Freddy को धक्का मार के नीचे गिरा देता है और कायनाज को वहां से लेकर चला जाता है। रुस्तम एक रेस्टोरेंट लाइट ऑफ पर्शिया का ओनर था। वो शराब पीकर अक्सर अपनी बीवी कायनाज के साथ बदतमीजी करता था और उसे मारता पीटता था। Freddy को कायनाज अच्छी लगने लगी थी, वो उसके सपने देखने लगा था। नेक्स्ट डे कायनाज Freddy के क्लिनिक आती है अपने विजडम टूथ को एक्सट्रैक्ट कराने। उसे देखकर Freddy शॉक हो जाता है क्योंकि उसने कभी एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि वो फिर से कायनाज से मिलेगा। Freddy ने कायनाज के टूथ को चेक किया और एक्सरे के बाद नेक्स्ट डे एक्सट्रैक्शन के लिए आने को बोला। Freddy सपने में कायनाज के साथ अपना फ्यूचर देखने लगा था। नेक्स्ट डे कायनाज Freddy के पास आती है। Freddy उसे जनरल एनेस्थीसिया देकर उसका विजडम टूथ एक्सट्रैक्शन कर देता है ताकि उसे पेन ना हो। Freddy अब कायनाज से बहुत प्यार करने लगा था, इसलिए वो रात को कायनाज के घर पहुंच जाता है। उसने उसका एड्रेस अपने क्लिनिक के फॉर्म से लिया था। वहां वो देखता है उसका हस्बैंड रुस्तम कायनाज को बहुत मार रहा होता है क्योंकि वो घर लेट आई थी और उसने खाना भी नहीं बनाया था। ये देखकर Freddy को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकता था, इसलिए वो वहाँ से चला जाता है। अब हमें पता चलता है कि बचपन में Freddy के फादर ने Freddy की मॉम को शूट करके मारा था और फिर खुद को भी गोली मारी थी क्योंकि उन्हें पता चला था कि Freddy की मॉम का किसी के साथ अफेयर चल रहा है। बस तभी से Freddy का बिहेवियर इंट्रोवर्ट हो गया था। नेक्स्ट डे कायनाज अपनी अपॉइंटमेंट के लिए नहीं आ पाती है। Freddy उसे एक पार्क में बुलाता है। Freddy उसे उसके चेहरे के चोट के बारे में पूछता है। कायनाज बताती है कि उसके हस्बैंड ने उसे फिर से बहुत मारा। उसके और अपने लिए एक आइसक्रीम लाता है। वो दोनों बहुत क्लोज आने लगते हैं। Freddy अब धीरे धीरे अपने लुक्स चेंज करके स्मार्ट होने लगता है। वो अपनी पर्सेस आंटी को भी कायनाज के बारे में बताता है। वो दोनों अब डेली मिलने लगते हैं और एक दिन सिनेमा हॉल में दोनों किस करते हैं, जिसके बाद कायनाज सिनेमा हॉल से निकल जाती है और कई दिनों तक Freddy की कॉल उठाना बंद कर देती है।
एक दिन Freddy कायनाज के घर पहुंच जाता है। वहां वो देखता है कि उसके फेस पर बहुत चोटों के निशान होते हैं। उसके हस्बैंड ने उसे फिर से बहुत मारा था। ये देखकर Freddy को बहुत बुरा लगता है। वो कायनात से शादी करने के लिए कहता है, लेकिन कायनात उसे कहती है कि वो ऑलरेडी मैरिड है, अगर वो सिंगल होती तो Freddy से शादी कर लेती, लेकिन अभी सिचुएशन अलग है। Freddy पूरी रात इस बारे में सोचता है और अगले दिन कायनात को पार्क में बुलाता है। वो उसे रुस्तम को मारने का आइडिया देता है, लेकिन कायनात डर की वजह से उसे मना कर देती है। लेकिन Freddy उसे कहता है कि उसे डरने की ज़रूरत नहीं है, रुस्तम को वो खुद मारेगा। अगली रात को जब रुस्तम जॉगिंग के लिए जा रहा होता है, Freddy उसे अपनी कार से कुचल देता है और कोई भी उस रात उसे वो एक्सीडेंट करता हुआ नहीं देखता। और इसके बाद Freddy कुछ दिनों के लिए अपने करजत वाले फार्म हाउस में चला जाता है और पुलिस को लगता है रुस्तम का एक्सीडेंट एक हिट एंड रन केस है, लेकिन फिर भी पुलिस उसके केस को इन्वेस्टिगेट करना चाहती है। Freddy अब बहुत खुश होता है और वो कायनात के लिए करजत से चीकू लाता है। उसे लगता है कायनात उसे देखकर बहुत खुश होगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। जब Freddy कायनात के घर आता है तो कायनात अपने बॉयफ्रेंड रेमंड के साथ मज़े कर रही होती है और वो Freddy को वहाँ से जाने के लिए बोलती है। Freddy को समझ आ जाता है कि कायनात ने उसके हस्बैंड को मरवाने के लिए Freddy का यूज़ किया और उसने Freddy के साथ प्यार का नाटक किया ताकि कायनात रुस्तम की मौत के बाद उसके रेस्टोरेंट की मालकिन बन जाए। रेमंड Freddy को बहुत मारता है और कायनात उसे धमकाती है कि अगर वो फिर से उनके घर आया तो वो पुलिस को बता देगी कि रुस्तम को Freddy ने मारा है। Freddy का दिल बुरी तरह से टूट जाता है। वो पूरी रात बहुत रोता है और अगली सुबह कायनात से जुड़ी सारी चीज़ें जला देता है। अब Freddy कायनात से बदला लेने के बारे में सोचता है और वो नेक्स्ट डे कायनात के रेस्टोरेंट आ जाता है और वहाँ पर बैठ के कायनात को घूरने लगता है। तभी वहाँ पर रेमंड आ जाता है और वो Freddy को अपने फ़ोन में वो सारी फ़ोटोज़ दिखाता है जो उसने चुपके से लिए थे। उन फोटोज़ में Freddy कायनात के घर के बाहर स्टॉकिंग करता हुआ दिखता है। रेमंड Freddy को धमकी देता है कि अगर वो फिर से उनके आसपास भी दिखा तो रेमंड वो सारी फ़ोटोज़ पुलिस को दे देगा। Freddy तो वहाँ से चला जाता है, लेकिन अब Freddy कायनात और रेमंड से बदला लेने का प्लान बनाता है। सबसे पहले वो कायनात के फ्लैट की डुप्लीकेट चाबी बनवाता है और उनके घर में घुस के उनके खाने में नींद की दवाई मिला देता है और उसके बाद उसके फेस वॉश में डिश वॉशिंग लिक्विड मिला देता है, क्योंकि कायनात को डिश वॉशिंग लिक्विड से एलर्जी होती है। वो दोनों उस रात को खाना खाकर बहुत गहरी नींद में सो जाते हैं। तभी रात को Freddy वहां आता है और वो रेमंड के फ़ोन से वो सारी फ़ोटोज़ डिलीट कर देता है और कायनात के फ़ोन से खुद को एक मैसेज करता है और जाते हुए रेमंड को बहुत सारे थप्पड़ मारता है। आधी रात को जब कायनात नींद से उठती है और फेस को अपने मिरर में देखती है तो वो चिल्लाने लगती है क्योंकि उसके सारे फेस पे एलर्जी हो गई थी। वो जल्दी से रेमंड को हॉस्पिटल जाने के लिए कहती है। रास्ते में उनकी कार के ब्रेक फेल हो जाते हैं। Freddy ने ही उनकी कार के ब्रेक फेल किए थे, इसकी वजह से उनका एक्सीडेंट हो जाता है। इसके कुछ दिनों बाद कायनात का रेस्टोरेंट सेफ्टी अथॉरिटी वाले बंद करा देते हैं क्योंकि किसी कस्टमर के खाने में छिपकली मिलती है।
और उसने वो पिक्चर जोमेटो पर डाल दी थी, जिससे वो वायरल हो गया था। ये सुनकर कायनाज और रेमंड अपने रेस्टोरेंट आते हैं और, और इस बीच Freddy उनके घर आता है और रेमंड के लैपटॉप से कायनाज और रेमंड की एक हॉट पिक फेसबुक पर अपलोड कर देता है, जिसकी वजह से कायनाज और इंसल्टेड फील करने लगती है। कायनाज समझ जाती है कि ये सब Freddy कर रहा है। कायनाज रेमंड के साथ Freddy के घर जाती है और वहाँ रेमंड Freddy को बहुत मारता है। तभी वहाँ पर पुलिस आ जाती है और ये Freddy का ही प्लान था। कायनाज पुलिस को बता देती है कि Freddy ने ही उसके हस्बैंड रुस्तम को मारा है, क्योंकि वो कायनाज के पीछे पड़ा था। उसके पास इसका प्रूफ भी है, लेकिन जब रेमंड अपना फ़ोन चेक करता है तो वहाँ कुछ नहीं होता और पुलिस कायनाज की बातों पर यकीन नहीं करती। पुलिस Freddy को कहती है कि वो इन दोनों के खिलाफ कंप्लेन कर सकता है। Freddy ने यहाँ पुलिस की हमदर्दी पा ली थी। अब कायनाज भी Freddy से बदला लेने के बारे में सोचती है और जब Freddy अपने घर आता है वहाँ पर उसे सारा सामान बिखरा हुआ मिलता है। घर के बाहर उसे एक बुलेट मिलती है। उसे समझ आ जाता है कि ये सब कायनाज ने करवाया है। वो कायनाज को कॉल करके बोलता है कि उसने भी उनके घर पर एक स्नेक छोड़ा है। ये सुनकर कायनाज डर जाती है। वो सारे घर में स्नेक को ढूंढते हैं लेकिन उन्हें कुछ नहीं मिलता, इसलिए वो एक लॉज में जाकर रात गुजारते हैं। पर तभी वो Freddy को कॉल करके बताते हैं कि उन्होंने उसके घर से उसके टर्टल हार्डी को चुरा लिया था और उसे मारकर उसका सूप पी लिया था। ये सुनकर Freddy अपने घर के सीसीटीवी की फुटेज चेक करता है तो वाकई में रेमंड ने Freddy के घर से उसका टर्टल चुराया था। ये जानने के बाद Freddy बहुत उदास हो जाता है और बहुत रोता है। उसकी लाइफ में उसका एक हार्डी ही फ्रेंड था। अब Freddy के दिल में उनसे बदला लेने की भावना और बढ़ जाती है और नेक्स्ट डे वो एक भिखारी के पास जाता है जो कायनाज के घर के पास ही रहता है। वो उसको पैसे देकर पुलिस को एक स्टेटमेंट देने को कहता है कि उसने एक कार को रुस्तम को कुचलते हुए देखा था और वो कार का नंबर भी देता है जो कि Freddy की कार का नंबर होता है। पुलिस Freddy के पास इंक्वायरी के लिए आती है, जहां पर Freddy बताता है कि वो कार उसी की है लेकिन वो उसे चला नहीं रहा था। उस रात कायनाज की कार ख़राब हो गई थी, इसलिए उसने अपने बॉयफ्रेंड रेमंड को Freddy के पास कार लेने के लिए भेजा था। उसे नहीं पता था कि वो लोग उसकी कार से रुस्तम का एक्सीडेंट करने वाले हैं और जब उसे पता चला तो कायनाज ने उसे एक मैसेज करके धमकी दी थी कि अगर उसने पुलिस को इस बारे में बताया तो वो उसे मार डालेंगे और ये वही मैसेज था जो Freddy ने कायनाज के फ़ोन से खुद को किया था। साथ ही Freddy अपने घर की सीसीटीवी फुटेज भी पुलिस को दिखाता है जिसमें रेमंड ने Freddy के घर से हार्डी को चुराया है। ये सब देखकर पुलिस का शक अब यकीन में बदल जाता है कि कायनाज और उसके बॉयफ्रेंड ने ही रुस्तम को मरवाया है और अब वो दोनों Freddy को फंसा रहे हैं। दूसरी ओर Freddy अपने कर्जत वाले फार्म हाउस के लिए निकल जाता है और कायनाज को फोन करके बताता है कि उसने पुलिस को उनके बारे में सब बता दिया है। वो कहता है कि उसके पास इतने एविडेंस है कि वो दोनों को अरेस्ट करवा सकता है, इसलिए वो अगर बचना चाहते हैं तो वो एक बार बस Freddy से माफी मांग ले। पुलिस से बचने के लिए कायनाज Freddy से माफी मांगने के लिए अग्री हो जाती है और Freddy के कहने पर वो Freddy के फार्म हाउस पर एक सूटकेस के साथ आते हैं, जहां पर दोनों Freddy को मारने के बारे में सोचते हैं और एक बार तो वो Freddy की गन से उसे मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन उस गन में बुलेट नहीं थी। Freddy ने उन दोनों को एक इलेक्ट्रिक शॉक देकर बेहोश कर दिया था। Freddy उन दोनों को बांध देता है और अब वो एनेस्थीसिया के बिना ही उनके दांत उखाड़ने वाला था। Freddy कायनात से कहता है कि उसने कायनात से सच में प्यार किया था, लेकिन उन्होंने उसकी फीलिंग के साथ खेला और उसके फ्रेंड हार्डी को मार डाला।
जिसकी सज़ा उन्हें ज़रूर मिलेगी। इसके बाद वो एक एक करके रेमंड और कायनाज के सारे दांत उखाड़ देता है और दोनों को अपने फार्म हाउस के पीछे ज़िंदा ही दफना देता है। और उधर पुलिस जब कायनाज के घर के बाहर सीसीटीवी में दोनों को सूटकेस लेकर निकलता हुआ देखती है तो उन्हें लगता है कि वो दोनों डर के मारे शहर छोड़ के चले गए और इसी के साथ मूवी ख़त्म हो जाती है। ये था Freddy का एक्सप्लेनेशन। आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ऐसे और एक्सप्लेनेशन और मूवी रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.